Hello friends, welcome back to VUSport match preview. ये है साउथ अफ्रीका बनाम ऑस्ट्रेलिया फर्स्ट ODI, जो कि 7 सितंबर को शाम में साढ़े चार बजे से होगा। बात करें दोनों टीम्स की तो हाल ही में टी ट्वेंटी सीरीज खेल कर आ रही हैं, जो कि ऑस्ट्रेलिया ने अच्छी खासी विन पाई है उसमें, और अब कोशिश करेंगे कि वर्ल्ड कप के जितने करीब जाते चलें वहां पर ODI फॉर्मेट में भी डोमिनेट करें। दोनों टीम्स की देख लेते हैं क्या बनती हैं स्क्वाड्स। तो हमारे पास सामने है सबसे पहले साउथ अफ्रीका की स्क्वाड। इनकी प्रॉबल प्लेइंग 11 अगर हम गेस करें तो de Kock, Bavuma, van der Dussen, Markram, Klaasen, Miller, Jansen, Rabada, Nortje, Shamsi और हमारे हिसाब से पार्नेल या महाराज में से किसी एक को स्टार्ट मिलनी चाहिए। ऑस्ट्रेलिया की स्क्वाड जो है वो भी आपके सामने है और इनमें से जो प्रॉबल प्लेइंग 11 होगी हमारे हिसाब से Warner and Head should open the innings, Labu आएंगे, लाबुशाने आएंगे नंबर 3 पर, फॉलोड बाय मिच मार्श जो कि अच्छे खासे फॉर्म में थे इन टी ट्वेंटी। इनके बाद आएंगे जॉश इंग्लिस, फिर होंगे Marcus Stoinis, Ashton Agar, Hazlewood, Zampa, Ellis and Abbott. ये हमारी एक्सपेक्टेशन है। देख लेते हैं फाइनली जब टीम जाती है लाइनअप में तो टीम शीट क्या बनती है। बात करें इस वेन्यू की तो ये मैच होने वाला है मानगांव ओवल ब्लॉमफोंटेन में, जहां पर अक्सर हमने देखा है कि रन्स बनते हैं और यहां पर आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि एक 270 280 काइंड ऑफ गेम हो सकती है। पिछले 5 गेम्स की बात करें यहाँ पर तो टीम बैटिंग फर्स्ट 3 बार जीती है, टीम चेस करते हुए 2 बार। और पेस वर्सेस स्पिन की बात करें तो यहाँ पर मामला काफी बराबरी का रहा है। कोई पर्टिकुलर बॉलिंग टाइप को ज्यादा यहाँ पर आप देखते हो कि एडवांटेज या सपोर्ट नहीं मिला। बात कर लेते हैं अब इन प्लेयर्स के रिकॉर्ड्स की। इन 2023 तो साउथ अफ्रीका के बैटर्स से शुरुआत करते हैं। टेम्बा बवुमा 6 इनिंग्स में 420 रन, 84 का एवरेज है इनका, जिसमें एक 50 और 200 शामिल है। एडन मार्करम की बात करें तो इनके नाम है 6 इनिंग में 352 रन, 70.4 का एवरेज। क्लासेन 5 इनिंग में 284 रन, 71 का एवरेज। बट हमें अभी भी लगता है कि क्लासेन चाहे टी ट्वेंटी में जितना बेटर बैटर है, ODI में उनसे थोड़ा सा कम होते हैं। डेविड मिलर 5 इनिंग में 232 रन, वैन डर डसन 7 इनिंग में 232 run and Quinton de Kock 5 inning में केवल 133 रन बना चुके हैं इस साल में, जिसमें एक भी 50 या 100 शामिल नहीं है। इनके बॉलर्स की बात करें तो मगाला 4 इनिंग में 12 विकेट ले चुके हैं, क्वेटजी के नाम है 4 इनिंग में 10 विकेट, एनरिक नोकिया 4 इनिंग में 8 विकेट, यानसेन 6 इनिंग में 8 विकेट और लुंगी एनगिडी 5 इनिंग में 7 विकेट ले चुके हैं। तबरेज शम्सी के नाम भी 5 इनिंग में 7 विकेट है, मार्करम के नाम 6 इनिंग में 5 विकेट एंड कगिसो रबाडा 2 इनिंग खेले हैं, उसमें 2 विकेट इनके नाम रही है। चलते हैं ऑस्ट्रेलिया के बैटर्स की तरफ और देखते हैं इनके ODI के रिकॉर्ड्स। तो मिचेल मार्श 5 इनिंग में बना चुके हैं 250 रन, जॉश इंग्लिस के नाम है 4 इनिंग में 210 रन। एवरेज देखो इंग्लिश का तो 70 का है, जिसमें एक सेंचुरी शामिल है। ट्रेविस हेड 3 इनिंग में 89 रन, उसके नीचे आप देखोगे तो ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर्स ना ज्यादा गेम्स खेले नहीं है, ना इनके ज्यादा रन बने हैं फिलहाल अब तक जो इन्होंने परफॉर्म करा है। ऑस्ट्रेलिया की बॉलर्स की बात करें तो Adam Zampa has been the pick of the bowlers once again, 5 inning में 8 विकेट, एश्टन एगर 3 इनिंग में 8 विकेट, नेथन एलिस 3 इनिंग में 6 विकेट और शॉन एबट के नाम रहे हैं 4 इनिंग में 6 विकेट। मार्कस स्टोइनिस ने भी 3 इनिंग में गेंदबाजी करी है, 4 विकेट उन्होंने पिक करे इस साल ओडीआईज में, और स्पेंसर जॉनसन ने 3 इनिंग में पिक करे हैं 3 विकेट।
बात कर लेते हैं अब इन प्लेयर्स के वेन्यू के रिकॉर्ड्स, जस्ट टू सी कि ऐसा कोई प्लेयर तो नहीं है जो कि इस वेन्यू पर काफी बेटर करते हैं या थोड़ा सा स्ट्रगल करते हैं। साउथ अफ्रीका की तरफ से अगर आप देखोगे तो डेविड मिलर 10 इनिंग में 404 रन है यहाँ पर, डिकॉक के नाम है 4 इनिंग में 206 रन इस वेन्यू पर, 68.67 का एवरेज है जिसमें 100 शामिल है। बवुमा के नाम भी सेंचुरी है, वैन डर डसन के नाम भी सेंचुरी है एंड हेनरी क्लासन 5 इनिंग में बना चुके हैं 109 रन यहाँ पर। इनके बॉलर्स की बात करें तो क्वेटजी यहाँ पर काफी सक्सेसफुल रहे हैं, 4 इनिंग में 11 विकेट है इनके नाम। नोकिया के नाम है 4 इनिंग में 10 विकेट, मगाला 5 इनिंग में 9 विकेट, केशव महाराज 5 इनिंग में 8 विकेट और वेन पार्नेल 8 इनिंग में 7 विकेट यहाँ पर पिक कर चुके हैं। तबरेज शम्सी जो कि ओवरऑल काफी डिसेंट परफॉर्म कर रहे हैं इस वेन्यू पर 4 इनिंग में ले चुके हैं केवल 3 विकेट। ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर्स भी एकमात्र गेम खेले हैं यहाँ पर, तो इनके नंबर्स आपके सामने, स्पेशली बैटर्स के। मिचेल मार्श के नाम है 1 इनिंग में 36, डेविड वार्नर 1 इनिंग में 35 और एलेक्स केरी के नाम है 1 इनिंग में 21। इनके बॉलर्स की बात करें तो जैम्पा ने 1 इनिंग में 2 विकेट चटकाए यहाँ पर और पैट कमिंस ने एकमात्र इनिंग खेली थी जहां पर 1 विकेट इन्होंने पिक करा था करंट लॉट में से। चलते हैं दोस्तों, आप बनाते हैं अपनी team because that is where we will find कि क्या बनते हैं प्लेयर्स जिनको हमें हमारी बेस टीम में पिक करना है। शुरुआत करेंगे बेस टीम से, तो नंबर 1 पर आते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन में, जहां पर हमारी टीम में पक्का होंगे क्विंटन डिकॉक। अगर आप देखो इनके नंबर्स तो खतरा है क्विंटन डिकॉक को किनसे, जॉश हेजलवुड से। 10 इनिंग में 6 बार आउट करा है, मैक्सी ने 4 इनिंग में 3 बार आउट करा है और पैट कमिंस ने 4 इनिंग में 1 बार। बट जॉश हेजलवुड का जो मैचअप है वो काफी तेजी से इनको परेशान कर सकता है। टी ट्वेंटीज में भी हमने अगर डिस्कस, आपने सुना होगा VUSport स्काउट्स को, तो आपको हम वहां पर भी डिस्कस करते थे। तो क्विंटन डिकॉक को हेजलवुड से यू नो थोड़ा सा टेंशन है, अदरवाइज क्विंटन डिकॉक पक्का हमारी बेस्ट टीम में रहेंगे एंड हम उम्मीद करते हैं कि यहाँ पर रन बनाकर आगे बढ़ेंगे। इनके अलावा आपके पास ऑप्शन जो बनता है बेस टीम में लेने लायक वो नहीं है, ना हेनरी क्लासन है ना जॉश इंग्लिस। इंग्लिश प्राइमरली मैं आपको आगे चल के भी डिस्कस करूंगा कि कोई सिनेरियो में इंग्लिश बनते हैं कि नहीं। हेनरी क्लासन अगर साउथ अफ्रीका चेस करती है तो वहां पर कंसिडर कर सकते हैं, बट फिलहाल बेस टीम में नहीं है। बैटिंग सेक्शन में चलेंगे दोस्तों तो हमारी बेस टीम में आते हैं वैन डर डसन और हमारी बेस टीम में रहेंगे ट्रेविस हेड। ये दोनों ऐसे प्लेयर्स हैं जो हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे और इनको बेस टीम में लेकर चलेंगे। ट्रेविस हेड को खतरा है और खतरा है कगिसो रबाडा से, जहां पर 4 इनिंग में 3 बार आउट करा है कगिसो रबाडा ने ट्रेविस हेड को, तो ये एक डेंजर है। बट इनके अलावा हमें लगता है कि he should be a good pick और इनको हम पक्का बैक करके चलेंगे। वैन डर डसन अगेन एक एक्सेलेंट चॉइस है और हम उनको बैक करके चल रहे हैं, होपिंग कि वो जहां बैटिंग करेंगे इस पर्टिकुलर ऑर्डर में नंबर 3 नंबर 4 के आसपास, वहां पर रन बनाने की पूरी एबिलिटी रखेंगे। बेस टीम में ये दो प्लेयर हैं। इनके अलावा आप देखो तो टेम्बा बावुमा को बैक कर सकते हो, स्पेशली अगर साउथ अफ्रीका बैटिंग फर्स्ट करती है। फेनोमिनल फॉर्म में रहे हैं यू नो ओडीआईज में इस साल। हमारी बेस्ट टीम में फिलहाल ही नहीं आ पा रहे हैं। अगर आपने कंसिडर करना है कोई पर्टिकुलर सिनेरियो में तो वहां पर डिस्कस कर लेंगे। आते हैं इनके बाद डेविड मिलर। वंस अगेन हम फिलहाल हमारी बेस्ट टीम में नहीं ले पा रहे हैं। डेविड मिलर को सिनेरियो बेसिस में शायद कंसिडर कर पाए एक पर्टिकुलर सिनेरियो पे। इनके अलावा आते हैं डेविड वार्नर। नाउ ऑस्ट्रेलिया की तरफ से हमें देखना है कि कौन से ओपनर्स को हम बैक करेंगे। मामला बराबरी का है। डेविड वार्नर के लिए खाली एक ही चीज है कि वेन पार्नेल ने भी इनको उतना ही परेशान करा है जितना क्विंटन डिकॉक को जॉश हेजलवुड ने। अगर आप नंबर्स देखो डेविड वार्नर के versus South Africa bowlers, Wayne Parnell ने 5 इनिंग में 4 बार आउट करा है, एनगीडी ने 2 इनिंग में 2 बार एंड एनरिक नोकिया ने 3 इनिंग में 1 बार आउट करा है। थोड़े से वल्नरेबल भी रहे हैं you know David Warner, जो हमने टेस्ट मैचेस में भी देखे थे इसके पहले।
हेंस हम वार्नर की जगह पे ट्रेविस हेड को बैक कर रहे हैं इस पर्टिकुलर गेम में। क्या पता ट्रेविस हेड को एक एडिशनल बॉलिंग करने की अपॉर्चुनिटी भी मिल सकती है। इनके अलावा एक एक्साइटिंग ऑप्शन और एक मस्ट हैव पिक, एक इनफैक्ट बड़े पिक बन जाते हैं, वो होंगे मार्कस स्टोइनिस। अगर आप देखो ये बैटिंग बॉलिंग दोनों से वैल्यू दे सकते हैं। मार्कस स्टोइनिस सेटअप में बैटिंग करेंगे नंबर पांच या नंबर छह पर, बट इनकी बॉलिंग भी आएगी, पांच से छह ओवर डाल सकते हैं। और अगर आप मैचअप्स देखो साउथ अफ्रीका के बैटर्स के वर्सेस मार्कस स्टोइनिस, तो वहां पर नजर आएगा क्लासेन दो इनिंग में दो बार आउट हुए against you know Stoinis, Reeza Hendricks दो इनिंग में दो बार, एडन मार्कराम दो इनिंग में एक बार और डेविड मिलर तीन इनिंग में एक बार। सैंपल सेट बहुत छोटा है, बट हाँ परेशान करा है मार्कस स्टोइनिस ने इनको इससे पहले, और यही एक चीज है जो हम आपको बताना चाहते हैं यहाँ पर। इनके अलावा जो एक इंपॉर्टेंट बैटर है जो हमारी बेस टीम में रहेंगे वो मानस लाबुशाने। लाबुशाने फिलहाल ऑस्ट्रेलिया की जो प्रॉबल वर्ल्ड कप की लिस्ट है वहां पर नहीं शामिल है। इस टूर्नामेंट में और इस गेम में खेलेंगे बिकॉज स्टीवन स्मिथ अवेलेबल नहीं है। लाबुशाने के पास एक और मौका है ये बताने का टू दी ऑस्ट्रेलियन सेटअप कि वो कितने इंपॉर्टेंट हैं और वो फिर से रन्स एट विल बना सकते हैं। तो इसीलिए लाबुशाने रहेंगे हमारी बेस्ट टीम में और हमें लगता है कि ये सीरीज इनके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी जहां पर ये जोर से रन्स बना सकते हैं। चलते हैं दोस्तों अब हम ऑलराउंडर सेक्शन में। यहाँ पर नंबर वन पिक होते हैं हमारे लिए मिच मार्श। पक्का हमारी टीम में रहेंगे, जो फॉर्म में थे टी ट्वेंटीज में काफी धमाकेदार था। और अगर आप इनके मैचअप्स भी देखो वर्सेस साउथ अफ्रीका बॉलर्स, तो वेन पार्नेल ने तीन इनिंग में दो बार इनको आउट करा है, रबाडा ने दो में एक बार और एंगीडी ने भी दो में एक बार आउट करा है। बट मिचेल मार्श का जो फॉर्म रहा है उसमें पूरा बैक करके चलेंगे और हम एक्सपेक्ट करेंगे कि नंबर चार से ये हमारे लिए ढेर सारे रन बना कराएंगे। बॉलिंग इनको मिलेगी नहीं मिलेगी इस पर डाउट्स हैं, शायद नहीं लगता कि मिचेल मार्श बॉलिंग करेंगे, बट बैटिंग की वैल्यू इनफ एंड मोर है। सेकंड प्लेयर जो हमारी बेस टीम में पक्का रहेंगे वो होंगे एडन मार्कराम। एडन मार्कराम अगर आप देखो दोस्तों तो अगेन बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, बैटिंग भी करेंगे नंबर चार के आसपास एंड इनकी value and specially South Africa जैसी कंडीशंस में जहां पर प्लेयर नंबर चार पे बैटिंग करते हैं उनकी वैल्यू काफी बढ़ जाती है, रन स्कोर करने की अपॉर्चुनिटी ठीक ठाक मिल जाती है और इसीलिए एडन मार्कराम को हम हमारी टीम में पक्का बैक करके चलेंगे। इनके अलावा जो ऑप्शन बनते हैं वहां पर पहले आते हैं Marco Jansen and Wayne Parnell, इन दोनों पे। यदि वेन पार्नेल खेलते हैं तो एक अच्छे खासे ऑप्शन बन जाएंगे, स्पेशली अगर बॉलिंग फर्स्ट। सबसे पहले देखते हैं कि क्या ऑस्ट्रेलिया के बैटर्स लेफ्ट आर्म पेस पे स्ट्रगल करते हैं। नंबर्स आपके सामने हैं। डेविड वार्नर 53 इनिंग्स में 19 बार आउट हुए लेफ्ट आर्म पेस पे, ट्रेविस हेड 46 इनिंग्स में 14 बार, ग्लेन मैक्सवेल 47 इनिंग्स में 13 बार एंड मिचेल मार्श 28 इनिंग में 10 बार और जॉश इंग्लिस भी 8 इनिंग में 4 बार आउट हुए हैं अगेंस्ट लेफ्ट आर्म पेस। अगर आप देखो इनके numbers versus Marco Jansen and Wayne Parnell, तो यानसन के सामने तो नहीं खेले हैं इतना, बट वेन पार्नेल के सामने क्लियर वीकनेस दिखती है और वो है डेविड वार्नर की। पांच इनिंग में चार बार आउट हुए अगेंस्ट वेन पार्नेल, वीकनेस है। एंड मिचेल मार्श भी तीन इनिंग में दो बार आउट हुए। ग्लेन मैक्सवेल, ट्रेविस हेड दोनों ही आउट नहीं हुए, तो उस केस में कोई चिंता नहीं है। बट अगर आप चाहो specially bowling first, Marco Jansen and आपके लिए वेन पार्नेल एक ऑप्शन बन सकते हैं अगर आप चाहो उन अपनी टीम में इंक्लूड करने के लिए। इनके अलावा आ जाते हैं दोस्तों एश्टन एगर पे, जो कि अगेन इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे और इस साल इन्होंने अच्छी खासी बॉलिंग भी करी है। साउथ अफ्रीका के बैटर्स के नंबर्स देख लेते हैं वर्सेस लेफ्ट आर्म स्पिन, और वहां पर आपको नजर आएगा रीजा हेंड्रिक्स 52 इनिंग्स में 15 बार आउट हुए against left arm spin, Temba Bavuma 33 innings में 12 बार, मिलर 54 इनिंग्स में 10 बार और एनरिक क्लासेन 27 इनिंग में 7 बार आउट हुए against left arm spin. Quinton de Kock भी 42 इनिंग्स में 7 बार आउट हुए हैं एंड एडन मार्कराम 25 इनिंग में 6 बार आउट हुए हैं against left arm spin. Ashton Agar एक अच्छा खासा डिफरेंशियल साबित हो सकते हैं अगर आप कोई भी सिनेरियो बेसिस में इनको पिक कर पाओ तो।
इनके अलावा कोई भी और ऑलराउंडर्स है नहीं जिनको हम कंसिडर करना चाहेंगे हमारी बेस टीम के लिए या जिनके लिए हमारे पास कोई एडिशनल नंबर्स या डेटा पॉइंट्स हो जिससे आपकी मदद कर पाए। चलते हैं बॉलिंग सेक्शन में और यहाँ पर तीन प्लेयर्स हमारी बेस टीम में पक्का रहेंगे जो कि हैं Kagiso Rabada, Anrich Nortje and Josh Hazlewood. देखते हैं कगिसो रबाडा क्यों और इनकी इंपॉर्टेंस क्यों है इतनी। ट्रेविस हेड चार इनिंग में तीन बार आउट हुए हैं against Kagiso Rabada. Adam Zampa चार इनिंग में दो बार, कैरी चार इनिंग में एक बार एंड मिचेल मार्श भी दो इनिंग में एक बार आउट हुए हैं। इन्होंने फॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली डेविड वार्नर को परेशान नहीं करा है। सात इनिंग में 124 बॉल डाली है और 155 रन कंसीड करे हैं अगेंस्ट डेविड वार्नर, पर विकेट एक भी बार इनके हाथ नहीं लगी है। तो दोस्तों ये थी रबाडा के नंबर्स और हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। सिमिलरली देखते हैं हेजलवुड की इंपॉर्टेंस क्या है क्विंटन डिकॉक के साथ इनका जो मैचअप है वो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि 10 इनिंग में 6 बार इन्होंने आउट कराया टू क्विंटन डिकॉक को। इनके अलावा डेविड मिलर 8 इनिंग में एक बार आउट हुए हैं, वेन पार्नेल 2 इनिंग में एक बार एंड मार्करम, क्लासेन, रबाडा, वोमा इन चारों को इन्होंने एक भी बार अब तक आउट नहीं करा है। सैंपल सेट छोटा, जैसे मैं हमेशा कहता हूँ barring the Quinton de Kock number, sample set छोटा है for most of this matchup, पर ये प्लेयर्स इतना अक्सर खेलते भी नहीं है ओडीआई वाले फॉर्मेट में कि हमारे पास बहुत सारा डेटा पॉइंट्स भी अवेलेबल हो। परेशान करते हैं वो प्लेयर, वो हिस्ट्री बैटर के दिमाग में जरूर रहती है। इनफैक्ट बॉलर को भी लगता है कि मेरे पास एडवांटेज है against this batter and you sometimes get to see the best of them. इनके अलावा एनरिक नोकिया भी पक्का रहेंगे हमारी टीम में और इनको हम हमारी बेस्ट टीम में लेकर चलेंगे। अब दोस्तों बाकी ऑप्शंस कंसिडर करें तो Pat Cummins unfortunately is not available, शायद उनका लेफ्ट यू नो जो फ्रैक्चर हुआ है लेफ्ट रिस्ट पे वो अब तक ठीक हुए नहीं है। स्पिनर्स में काफी इंपॉर्टेंट पिक्स होंगे दो, एडम जैम्पा एंड होंगे तबरेज शम्सी। इनमें से जो भी बॉलिंग सेकंड करेंगे वो हमारी टीम में पक्का रहेंगे। देखते हैं हम साउथ अफ्रीका के बैटर्स के नंबर्स अगेंस्ट लेग स्पिन और आपको नजर आएगा कि डेविड मिलर 48 इनिंग्स में 9 बार आउट हुए हैं लेग स्पिन पे, क्विंटन डिकॉक 39 में 9 बार, वैन डर डसन 28 में 9 बार एंड एनरिक क्लासेन 32 में 7 बार आउट हुए हैं लेग स्पिनर्स पे। इनके नंबर्स देख लो अगेंस्ट जैम्पा, तो इनको ज्यादा परेशानी नहीं हुई है जैम्पा को फेस करते हुए and that is one thing जो शायद आपको नंबर्स की कहानी है। बट बॉलिंग सेकंड हमें लगता है कि लेग स्पिनर्स, तनवीर सांघा ने भी दिखाया था टी ट्वेंटीज में, and bowling second you know leg spinners are generally important and हम इसीलिए अगर जैम्पा बॉलिंग सेकंड कर रहे हैं तो पक्का इनको बैक करके चलेंगे। क्लासेन चार इनिंग में एक बार ही आउट हुए जैम्पा के सामने, वेन पार्नेल एक में एक, और बाकी जो भी बैटर्स हैं उनको जैम्पा ने परेशान नहीं कराए। ऑस्ट्रेलिया के बैटर्स की बात करें तो वो लेफ्ट आर्म चाइनामैन में कितना स्ट्रगल करते हैं वो देखते हैं, और एलेक्स कैरी 13 इनिंग्स में 6 बार आउट हुए लेफ्ट आर्म चाइनामैन पे। ग्लेन मैक्सवेल 12 में 3 बार, डेविड वार्नर 6 में 2 बार, एस्टन एगर 4 में 1 बार। अगर आप देखें इनके मैचअप्स वर्सेस तबरेज शम्सी तो आपके सामने नंबर्स हैं। एलेक्स कैरी 3 इनिंग में एक बार आउट हुए, ट्रेविस हेड एक इनिंग में एक बार, बाकी वार्नर, हेजलवुड, मार्श किन को भी परेशान नहीं करा है। पर हमारी टीम में पक्का रहेंगे यू नो तबरेज शम्सी अगर वो बॉलिंग सेकंड करते हैं तो। अगर देख लें दोस्तों और ऑप्शंस तो केशव महाराज एक इंटरेस्टिंग पिक हो सकते हैं, एक बढ़िया डिफरेंशियल हो सकते हैं, बिकॉज ऑस्ट्रेलिया के बैटर्स के नंबर आप देखोगे versus left arm spin, Maxwell 58 innings में 13 बार आउट हुए हैं, ट्रेविस हेड 36 इनिंग में 8 बार, डेविड वार्नर 41 इनिंग्स में 7 बार एंड मिचेल मार्श 40 इनिंग में आउट हुए हैं, कुल मिलाकर 7 बार against left arm spin. Maharaj की प्लेस 11 में होगी नहीं होगी हमारे हिसाब से शायद इस पिच पर वेन पार्नेल को मौका मिल सकता है और इसीलिए महाराज शायद खेलें ना। इनके अलावा क्वेटजी खेलते हैं तो एक्साइटिंग ऑप्शन होंगे, इस साल हमने देखा है ऑलरेडी, ही इज डन वेल, इस वेन्यू पर भी काफी बढ़िया करा है एंड कंसिडर कर सकते हो आप इनको अगर ये खेलते हैं as a differential pick, but हमारी बेस्ट टीम में नहीं रहेंगे।
बात करें शॉन एबट, नेथन एलिस की, तो अगेन सिनेरियो वाइज जो एनालिसिस करेंगे वहां हमारी टीम में आते हैं कि नहीं, पर बेस टीम में ये प्लेयर्स पक्का नहीं चलेंगे। तो दोस्तों अब चलते हैं उस सिनेरियो पे और देख लेते हैं कि ऑस्ट्रेलिया बैटिंग फर्स्ट और बैटिंग सेकंड में क्या बनती है हमारी टीम्स। तो सबसे पहला सिनेरियो जहां पर ऑस्ट्रेलिया बैटिंग फर्स्ट करती है, बेस टीम अपने को पता है 9 प्लेयर अपने पास ऑलरेडी है। अब अपने को पिक करना है टेंथ और इलेवेंथ प्लेयर, और हमारे सारे कंडीशंस भी मीट हो चुके हैं जो हमने दिखाने थे कि मिनिमम क्राइटेरिया जहां पर होते हैं 3 बैटर्स पिक करने का, वो सारा हो चुका है। अब आते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में, जहां पर हमारी बेस टीम में टेंथ पिक रहेंगे मार्को यानसन या वेन पार्नेल। इन दोनों में से आप किसी को बैक कर सकते हो जिसको भी आपने बैक करना है। हम मोस्टली वेन पार्नेल को लेकर चलेंगे अगर वो खेलते हैं। अब जो इलेवेंथ पिक रहेगी जहां पर हम कोशिश करेंगे कि ऑस्ट्रेलिया के एक एक्स्ट्रा बैटर को लेकर चलें एंड मार्कस स्टोइनिस बनेंगे हमारे इलेवेंथ प्लेयर इस पर्टिकुलर सिनेरियो में, जिनको हम पूरा बैक करके चलेंगे। अब दोस्तों ये हो गई हमारी इलेवेंथ की टीम। हमने पर यह भी डिस्कस करा था कि सेकंड इनिंग्स के लेग स्पिनर को लेंगे एंड एडम जैम्पा इस सिनेरियो में बॉलिंग करेंगे सेकंड इनिंग्स में। तो स्टोइनिस वर्सेस जैम्पा एक सिनेरियो जो आपको कंसिडर करना है और आपने सोचना है कि आपको उनको पिक करना है कि नहीं। एंड सेकंड ये है कि वेन पार्नेल को पिक करने के जहां पे भी आप एडम जैम्पा की तरफ जा सकते हो अगर आपको लगता है कि ऑस्ट्रेलिया फिर से फेवरेट्स रहेंगी इस पर्टिकुलर गेम में। चलते हैं सेकंड सिनेरियो में जहां पर साउथ अफ्रीका करेंगी बैटिंग फर्स्ट। हमारी बेस टीम 9 प्लेयर्स की सेट थी। अब नेथन एलिस या शॉन एबट दोनों में से पक्का एक प्लेयर को हम लेकर चलेंगे जो कि डेथ में बॉलिंग करेंगे और हमारे बन जाएंगे टेंथ प्लेयर। और जो इलेवेंथ प्लेयर वाली जो चॉइस है वहां पर आपके पास मल्टीपल ऑप्शंस। तबरेज शम्सी की तरफ आप जा सकते हो, आप चाहे तो जा सकते हो टुवर्ड शॉन एबट, और आपने अगर लेना है साउथ अफ्रीका के एक एक्स्ट्रा बैटर तो टेम्बा बवुमा भी आपके लिए एक एक्साइटिंग ऑप्शन बन सकते हैं इस पर्टिकुलर सिनेरियो में जहां पर वो करने वाले हैं बैटिंग फर्स्ट। इनके अलावा ना स्टोइनिस ना पार्नेल किन्हीं को भी हम हमारी करंट टीम में फिट नहीं कर पा रहे। जैसा हम हमेशा कहते हैं ये हमारी बेस्ट टीम थी, सिनेरियो वाइज आपको हमने कॉम्बिनेशन बता दिए हैं। फाइनल टीम जो है वो आपको VUSport app पर ही मिलेगी एंड वहीं पर आपको डेडलाइन से 10 मिनट पहले मिल जाएगा हमारा फाइनल कॉम्बिनेशन। इसके अलावा वहां पर आपको बाकी सारे गेम्स के फैंटेसी प्रीव्यूज और फैंटेसी टीम्स भी मिलती रहेंगी, तो चेकआउट करना मत भूलिएगा VUSport app, link description में है और पिन कमेंट में भी रखा है। और दोस्तों बात कर लें हम अगर कैप्टनसी वाइज कैप्टनसी चॉइसेस की, तो यहाँ पर पॉपुलर पिक्स में आते हैं कौन, एडन मार्कराम रहेंगे, क्विंटन डिकॉक भी पॉपुलर चॉइस होने चाहिए, बट इनके लिए आप वेट एंड वॉच थोड़ा सा कर सकते हो। इनके अलावा ऑप्शंस में होंगे मिचेल मार्श जिनको आप कंसिडर कर सकते हो। एंड हमारे हिसाब से अगर आप बॉलर्स की तरफ जाएं तो जो भी डेथ में बॉलिंग कर रहे हो, चाहे वो रबाडा हो, चाहे वो एनरिक नोकिया हो, चाहे वो हेजलवुड हो, इन तीनों को पोटेंशियल वाइस कैप्टनसी ऑप्शन की तरफ आप कंसिडर कर सकते हो। अगर आपको डिफरेंशियल कैप्टनसी चॉइस चाहिए तो वहां पर van der Dussen specially batting first एक एक्साइटिंग डिफरेंशियल कैप्टनसी चॉइस बन सकते हैं। जल्द मिलेंगे बाकी सारे गेम्स के फैंटेसी प्रीव्यू के साथ, तब तक के लिए अलविदा।